Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर NHPC limited के लिए हम लोग बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मेक श्योर कि सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों आपको कोई भी वीडियो के नोटिफिकेशन मिस ना हो। और दूसरी रिक्वेस्ट कि अगर आपको Demat या trading account ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। NHPC limited अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखें तो कंपनी का स्टॉक प्राइस अगर आप देखें तो 33.60 पे ओपन हुआ, 32.70 का लो और 34.30 का हाई बनाया और 32.90 के ऊपर बंद हुआ। One crore twenty six lakh ninety thousand eight hundred sixty one total volume. Company के मार्केट कैप की बात करें 33,048 करोड़ रुपए। लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है दोस्तों। इसका 52 वीक हाई 37.60 का लो है 22.90 का। इस कंपनी के अंदर मार्च क्वार्टर के एंड तक प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की शेयर होल्डिंग 70.95% है। एफ आई आईज अगर आप देखें तो 5.7% और डी आई आईज 15.26 और पब्लिक के पास 8.09% की शेयर होल्डिंग है। इस कंपनी को दिसंबर क्वार्टर में one thousand, sorry, eight thou-, eight hundred eighty seven crore का नेट प्रॉफिट हुआ था। मैं आप लोगों से दो खबरें शेयर करूंगा, जिसमें से पहली खबर ये है कि इन्होंने एम्बुलेंस सप्लाई किया है। छोटी सी खबर है, उसके बाद दूसरी खबर डिस्कस करेंगे। NHPC ने आप देख सकते हैं कामले डिस्ट्रिक्ट के अंदर एम-, दो एम्बुलेंसेस को सप्लाई किया। आप देख सकते हैं NHPC national hydroelectric power, power corporation ने टू एम्बुलेंसेज हैंडओवर किए हैं कामले डिस्ट्रिक्ट के अंदर under corporation C S R S D initiative. ये जो एम्बुलेंसेज हैं इनको फ्लैग ऑफ किया गया था रागा एम एल ए टारिन डकपे और Subansiri lower H E P executive director Vipin Gupta की प्रेजेंस में। कमला, अ, कामले एस पी तारू गुसार, अ, अ, डोलुगंगमुख S D O Elizabeth, Elizabeth Dupik कम, Kamle D M O doctor Naini Riga and others. दोस्तों इसमें से एक एम्बुलेंस को यूज़ किया जाएगा डोलुंगमुख सर्कल के लिए और दूसरी को यूज़ किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स रागा के लिए। दूसरी खबर आइए सीधे बात करते हैं। पहली खबर में सिर्फ इतना ही था। दूसरी में दोस्तों ये है कि NHPC limited को लेकर के 45 रुपीज़ का टारगेट आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से दिया जा रहा है और बताया जा रहा है दोस्तों कि इसका जो टाइम पीरियड है 1 ईयर का है। करंटली अगर हम देखें तो इसका स्टॉक प्राइस 33 के अराउंड अराउंड ट्रेड हो रहा है और ये एक, अ, साल में 45 के लेवल तक चढ़ के जा सकता है।
टाइम पीरियड आप देख सकते हैं वन ईयर का है। NHPC लिमिटेड को कॉर्पोरेट किया गया था, इनकॉर्पोरेट किया गया था 1975 में। एक लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है और इसके जो प्रोडक्ट्स और रेवेन्यू का सेगमेंट है उसमें पावर भी है, इनकम फ्रॉम फाइनेंस लीजेज है, अदर इनकम सोर्सेज हैं जैसे operating revenue, income from project development और कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू, इन सभी से मिला करके इसका इस रेवेन्यू स्ट्रीम बनता है। तो दोस्तों अब देखिए, अब अपने हिसाब से फैसला ले लीजिएगा जो भी कुछ करिएगा, क्योंकि यहाँ पे एनालिस्ट की तरफ से जो बात बताई जा रही है मैंने आप तक कन्वे किया। 45 के लेवल का टारगेट दिया जा रहा है, ध्यान में रखिएगा इस चीज़ का, एक साल का पूरा टाइम पीरियड है। ओके, तो बस इतना ही। आगे मैं आपसे कोई डेवलपमेंट होगा, कोई अपडेट आएगी तो मैं डिस्कस करूँगा। काफ़ी दिन हो गए थे इसके ऊपर बातचीत करे हुए, मुझे लगा कि एक वीडियो के माध्यम से आपसे बातचीत करनी चाहिए। ओके, तो दोस्तों बस इतना ही, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।